दिली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल आज गुजरात पहुंचे हैं उन्होंने राजकोर्ट केज सिविल अस्पताल पहुंचकर उन्हा मामले में दलित पीडितों से मुलाकात की है केजरिवाल ने गुजरात सरकार पर निशाना साते हुए कहा है कि बीजिपी सरका उसे अपील की है कि वो राज्य में बीजिपी के दमनकारी शाषन के खिलाफ एक जुठों उन्होंने कहा कि गुजरात में ये सिर्फ दलित समुदाई के साथ ही नहीं हो रहा बलकि ऐसा लगता है कि गुजरात सरकार दूसरे समुदाई के लोगों को दबाने की कोशिश भी कर रही है अरविन केजरिवाल गुजरात पहुचे हैं और पिरित परिवार सी मिले हैं आपको बता दें कि दलित वोट बैंक की राज़नीती शुरू हो गई है से पहले राहूल गांधी पिरित परिवार सी मिले थे और अब आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि अरविन के के बाद मामला गर्मा गया था ये सब पीटा गया वो थाने के सामने पुलीस की मौजूदगी में तो अगर थाने के सामने पुलीस की मौजूदगी में ये होता है तो इसका मतलब सीधा सीधा है कि प्रशासन के इशारे पे हो रहा है पुलीस क्यों चुप है पुलीस क्यों मि सम्मेदार हैं 17 के वल पकड़े गए हैं उन सब लोगों को तुरंट पकड़के उनको सक्स सक्स सजा दिलवाई जाए उनको ऐसी सजा मिले ऐसी सजा मिले कि अगर भविश्य में कोई करे तो उसकी रूह काप उठे अगर कोई इस तरह की घिनोनी हरकत करता है तो लेकिन गुज पकड़े गए ये केवल दिखाने के लिए तो नहीं पकड़े गए इनको भी थोड़े दिन के अंदर जाच में कमजोरी करके कुछ छोड़ दिया जाएगा बाकियों को पकड़ा नहीं जाएगा इसके उपर और जब प्रशासन शामिल हो तो इसी किसम के घटनाएं की जाती ये दलितों की सुरच्चा के नाम पर सियासी सेर है और जो लोग दलितों की सुरच्चा के नाम पर इस तरह की सियासी सेर करने के माहिर लोग होगये हैं वो इस तरह का हर वक्त उने लगता है कि ये कोई उनके लिए जो है वो महस्व हो गया है उन लोगों के जखमों पे मरहम लगाने की उनकी ना मकसद है ना इच्छा है के वल जो है वो रहुल गांदी जी पहुंच जाएंगे एक दिन उसके पीछे पीछे जो है अर्विन के जी पहुंच जाएंगे फिर कोई और पहुंच जाएगा तो मुझे लगता है दलितों की सुरच्छा के नाम पर जो सियासी सैर है वो बंदोनी चाहिए पारलामेंट के दोनों सद्रों में इस पर डिसकेशन हुआ डिवेट हुआ देश चाहता है कि समाज का हर वर्ग जादा हाईलाइट किया था दलित की सुमस्या का और वो भी सफाई कर्मचारियों का जिसके वज़े से जीते हैं उनका बहुत प्रमुख भूम क्या रही इनको जिताने में कि आते ही उनको पर्मानेंट कर देंगे लेकिन पर्मान नहीं किया है उसी तरीके से इन्होंने कौ सो आदर्स स्कूल बनाएंगे और सस्ते दर पर कर्ज दिया जाएगा तो दिल्ली में कौन से दलित का विकास इन्होंने कर दिया कि गुजरात में जाकर के दलितों के मान सम्मान और विकास की बात कर रहे हैं